नमस्कार दोस्तों, Learning Point में एक बार फिर से आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आयुष्मान भारत से संबंधित एक विशेष अपडेट देने वाला हूं। अपडेट ये है कि भारत सरकार ने आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए एक नया पोर्टल लॉन्च कर दिया है, जिसकी सहायता से आप खुद ही अपने मोबाइल, लैपटॉप या कंप्यूटर से अपना आयुष्मान कार्ड बनवा सकते हैं। आयुष्मान कार्ड क्या है? आयुष्मान कार्ड की सहायता से आप मुफ्त में पाँच लाख तक का इलाज करवा सकते हैं। तो आयुष्मान कार्ड ज़रूर से बनवाएं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने ब्राउज़र को ओपन करना है। क्रोम ब्राउज़र मैं यहाँ पर ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं सिर्फ Setu, S E T U, Setu. जैसे ही आप सेतु टाइप करेंगे तो आपका जो ऑप्शन निकल कर आता है, यहाँ पर देखिए Setu P M J A Y G O V, यहाँ पर आप क्लिक कर दें। उसके बाद फिर गूगल में ये ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आपके सामने आ जाता है। तो सबसे ऊपर जो ऑप्शन है H H T P S Setu dot P M J Y dot G O V dot in oblique Setu oblique, इस पर आप क्लिक कर दें तो आप आयुष्मान भारत के ऑफिशियल वेबसाइट में पहुंच जाते हैं। यहाँ पर आपको आयुष्मान कार्ड से संबंधित कुछ डिटेल दिया हुआ है कि आयुष्मान भारत में अपना नाम जानना और कार्ड बनवाना हुआ अब और भी आसान। रुपया पाँच लाख का मुफ्त उपचार प्रतिवर्ष प्रति परिवार। देश के किसी भी सूचीबद्ध सरकारी या प्राइवेट अस्पताल में इलाज। परिवार के सदस्यों की संख्या और कोई उम्र पर कोई सीमा नहीं। अधिक जानकारी के लिए एक चार पाँच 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 पर कॉल कर सकते हैं। तो इस वेबसाइट में आप खुद ही अपना आयुष्मान कार्ड बनवा सकते हैं, वहां पर अपने परिवार के सदस्यों को जोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर हो जाएगा, उसके बाद आपको केवाईसी करना है। केवाईसी कंप्लीट होने के कुछ दिन बाद आप कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो रजिस्टर करने के लिए जैसे ही आप यहाँ रजिस्टर लिखा हुआ है यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इसका ऑप्शन आपको निकल कर आता है। यहाँ पर सबसे पहले इस पेज में आपको मोबाइल नंबर और आधार नंबर डालना होता है। तो एक बात यहाँ पर विशेष रूप से ध्यान रखें कि आधार नंबर जो डालेंगे आप, उस पर जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा वही डालना है, अन्यथा आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद आप अपने मोबाइल नंबर से यहाँ पर लॉगिन हो सकते हैं। ये और केवाईसी, केवाईसी वह होता है जो आप अपने बारे में बताते हैं और उसको रजिस्टर करते हैं। आप कहाँ रहते हैं, आपका उम्र क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, एड्रेस क्या है, वो सब आदि उस वहाँ पर भरना पड़ता है। तो यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर की सहायता से साइन इन होकर आप अपना केवाईसी कंप्लीट कर लेते हैं। जब जैसे ही आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आप अपना आयुष्मान कार्ड यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसका पूरा डिटेल वीडियो मैं यहाँ पर लेके आने वाला हूँ। नेक्स्ट, ये चूँकि नया पोर्टल लॉन्च हुआ है तो इसके बारे में मुझे थोड़ा सा और अधिक जानकारी जुटाने की आवश्यकता है। आशा है यह वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा, आया होगा और आप इसका फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे और ख़ुद से ही ये चीज़ आप कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से या कंप्यूटर या लैपटॉप से। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।